वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज में। ये हमारी RO ARO की हिंदी की सीरीज और हिंदी की सीरीज में आज हम लगाने वाले हैं विशेषण विशेषण का मतलब विशेषण और विशेष्य का एक टेस्ट, ठीक है। तो हिंदी में ये टॉपिक हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, आपने अगर नहीं पढ़ा है तो जाकर के आप पहले इसका वीडियो देख लीजिए, और अगर आपने इस टॉपिक को पहले पढ़ लिया है तो फिर आप इस टेस्ट को शुरू कर सकते हैं। और मुझे बताइए इसमें से आपका स्कोर कितना रहा, ठीक है। चलिए लगाना शुरू करते हैं इसको। देखो भाई, क्वेश्चन नंबर पहला देखिए, इनमें आपको विशेषण विशेष्यों में गलत युग्म का चुनाव करना है। पहला ऑप्शन है ऋषि और आर्ष, दूसरा है गोप और गुप्त, तीसरा है भूत और भौतिक, और चौथा है इनमें से कोई गलत नहीं है, सब सही है। तो एक तरफ दिए हुए हैं विशेषण, एक तरफ दिया हुआ है विशेष्य। तो देखो ऋषि विशेषण है, इसका विशेष्य आर से ही होता है, बिल्कुल सही है, कोई डाउट नहीं है, पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। गोप का, गोप जो है अपने आप में विशेषण है और इसका विशेष्य होता है गुप्त, ये भी सही है। भौतिक से बना है भूत, ये भी बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। तो ये सभी सही है, ऑप्शन इसका जो है डी बिल्कुल करेक्ट है। आगे देखो प्रश्न नंबर दो, विशेषण की पहचान करनी है, ईसवी, मुक्ता, श्रांत या ए और सी दोनों। तो अगर हम यहाँ विशेषण देखें तो विशेषण ऑप्शन ए भी है और ऑप्शन सी भी है, यानी डी बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर है, ए और सी दोनों। ये दोनों ही विशेषण है, यहाँ पर इनका इस्तेमाल किया जा सकता है विशेषण के रूप में, ठीक। प्रश्न नंबर तीन देखिए, विशेष्य का चयन करिए, रुष्ट, तुम, भव या डी ऑप्शन बी और सी दोनों। तो विशेष्य मतलब विशेष्य होता है जिसकी विशेषता बताई बताई जाए वो विशेष्य होता है, ठीक है, और जो विशेषता होती है उसे विशेषण कहते हैं। तो प्रश्न नंबर तीन का जो करेक्ट आंसर है वो है बी और सी दोनों, यानी तुम भी विशेष्य है और भव भी विशेष्य है। रुष्ट विशेष्य नहीं है, ये विशेषण है। प्रश्न नंबर चार देखिए, हिमाद्री तुंग श्रृंग से प्रबुद्ध शुद्ध भारती, इस गीत की पंक्तियों में कितने विशेषण हैं ये आपको बताना है, ठीक है। प्रश्न नंबर चार देखो, इसमें कितने विशेषण हैं।
ये हमें बताना है। तो देखो प्रबुद्ध विशेषण है, शुद्ध भी विशेषण है, ठीक है, इसके अलावा हिमाद्री भी विशेषण है, ठीक, और अगर हम देखें तो श्रृंग भी यहाँ पर विशेषण है। तो टोटल जो इसमें विशेषण है वो है, मतलब सॉरी श्रृंग विशेषण नहीं होगा, यही तीन विशेषण मुझे यहाँ दिख रहे हैं, श्रृंग नहीं होगा। तो हिमाद्री है, प्रबुद्ध है और शुद्ध है, तो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल करेक्ट है, तीन हो जाएंगे। श्रृंग और तुंग नहीं होंगे, ये दोनों नहीं होंगे। चलिए प्रश्न नंबर पाँच देखिए, संख्यावाचक विशेषण इनमें से कौन सा है? चार केले, ढाई हजार, पाँच गुंडे, सभी। तो प्रश्न नंबर पाँच का संख्यावाचक है जिन्हें गिना जा सकता है, तो ये सब में संख्या दी हुई है, तो ऑप्शन डी इसका बिल्कुल करेक्ट है। प्रश्न नंबर छः देखिए, पुलकित पंख उन्मुक्त गगन कड़वा करेला, यह किस प्रकार के विशेषण है? सार्वनामिक, व्यक्तिवाचक, संदेहवाचक या इनमें से कोई नहीं। प्रश्न नंबर छः, तो पुलकित पंख उन्मुक्त गगन और कड़वा करेला, ये किस प्रकार के विशेषण है? ये गुणवाचक विशेषण है। अब क्या इसमें गुणवाचक कहीं ऑप्शन में दिया हुआ है? नहीं दिया हुआ है, तो डी सही हो जाएगा। सात देखिए, विशेष और विशेषण युग्मों में गलत का चुनाव करना है। तुम, तुमसे तुमसा, वह से वैसा, तथा से तथावत और यथा से यथावत, गलत का चुनाव करना है। ठीक है, तो गलत है इसमें ये है तथा, ठीक, याद रखना। आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए कि तथा का विशेषण क्या होगा, फिर ये तो है नहीं, तो फिर आप बताओ क्या होगा। आठ देखिए, सार्वनामिक विशेषण कितने प्रकार के होते हैं? सीधे सीधे आंसर करेंगे। सार्वनामिक विशेषण होते हैं चार प्रकार के, याद रखना। ठीक है, नौ देखिए, विशेषण विशेष युग्मों में से गलत का चयन कीजिए। अंत्य अंत, स्मार्त स्मार्तक, संख्येय सांख्यिक। प्रश्न नंबर नौ, गलत का हमें चयन करना है। तो देखो इसमें से बी और सी ये दोनों ही गलत हैं, ध्यान रखना। ये भी गलत है और ये भी गलत है, तो ऑप्शन डी इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, बी और सी दोनों। प्रश्न नंबर दस देखिए, जिस प्रकार गुरु शब्द से तीन विशेषण गुरुत्व, गौरव और गुरुता बनते हैं, वैसे ही विधान शब्द हेतु विशेषण त्रयी क्या होगा? विधान के विशेषण क्या बनेंगे?
तो देखो विधान से जो पहला सही विशेषण बनेगा वो बनेगा वैधानिक, ठीक है। दूसरा बनेगा विहित। तो विहित और वैधानिक अगर हम देखें तो हमें एक ही ऑप्शन में दिखाई दे रहे हैं, वो है ऑप्शन सी, तो सी ही इसका करेक्ट है, ध्यान रखना, बाकी सब गलत है। आगे देखिए, आगे है प्रश्न नंबर ग्यारह, समर शेष है नहीं पाप की भागी केवल व्याधा, जो तटस्थ है समय लिखेगा उसका भी अपराधा। ठीक है, व्याधा नहीं, अच्छा व्याध है। समर शेष है नहीं पाप की भागी केवल व्याध, जो तटस्थ है समय लिखेगा उसका भी अपराध। उक्त पंक्तियों में कितने विशेष विशेष्य हैं ये आपको बताना है। <clears throat> चलिए प्रश्न नंबर ग्यारह, चलिए तो जब आप इसको एनालाइज करोगे, ठीक है, चलिए, समर शेष है नहीं पाप की भागी केवल व्याध, ठीक, तो विशेष आपको इसमें बताने हैं। तो समर है, ठीक है, पाप है, ठीक, इसके अलावा तटस्थ हो जाएगा यहाँ पर, समय हो जाएगा, ठीक है, व्याध हो जाएगा विशेष्य। और इसमें अगर हम और ध्यान दें तो और भी कहीं है क्या, समर शेष है नहीं पाप की बागी केवल व्याध, जो तटस्थ है समय लिखेगा उसका भी अपराध, अपराध भी आ जाएगा। तो टोटल आप इसमें देखोगे तो चार और दो छः, ऑप्शन ए इसका बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है, याद रखना छः है। बारह देखिए, हम मान गए जब क्रांतिकाल होता है, सारी लपटों का रंग लाल होता है, जागृत पौरुष प्रज्वलित ज्वाल होता है, शूरत्व नहीं कोमल कराल होता है। उपरोक्त पद्य में विशेषण पद कितने हैं? प्रश्न नंबर बारह, ठीक, विशेषण, चलो देखते हैं, विशेषण हमें बताने हैं। तो देखो लाल हो जाएगा, ठीक है, इसके अलावा कोमल हो जाएगा, कराल हो जाएगा, ठीक है, शूरत्व तो हो जाएगा, विशेषण हमें बताने हैं यहाँ पे, ठीक। और थोड़ा सा ऐसे ऐसा कर लेते हैं कि हमें दिखाई दे। प्रश्न नंबर बारह, हाँ, तो कराल हो जाएगा, कोमल हो जाएगा, शूरत्व हो जाएगा, ठीक है, पौरुष हो जाएगा, ठीक, इसके अलावा लाल हो जाएगा, ठीक है, और ये क्रांतिकाल हो जाएगा। तो कितने हो गए यहाँ पर अगर हम गिने तो एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। और भी कहीं दिख रहा है क्या? जब क्रांति, अच्छा ऊपर भी तो है, अच्छा ऊपर तो एक ही लाइन है, हम मान गए, ठीक। और भी यहाँ दिख रहे हैं, हम मान गए जब क्रांतिकाल होता है, सारी लपटों का रंग लाल होता है, जागृत पौरुष प्रज्वलित ज्वाल होता है, तो प्रज्वलित भी होगा यहाँ पर। शूरत्व नहीं कोमल, कोमल कराल होता है। तो और भी इसमें है, ठीक है। फिलहाल जो इसका आंसर है वो मैं आपको बता देता हूँ, इसका आंसर जो है वो है ऑप्शन सी आठ, ठीक है। बाकी थोड़ा आप लोग इसमें दिमाग लगाइएगा, ठीक, और मेरे को बताना। आगे देखें प्रश्न नंबर, प्रश्न नंबर तेरह, सूर्य तेजस्वी है, उपरोक्त वाक्य में विशेषण किस अवस्था में है? उत्तरावस्था, उत्तमावस्था, मूल अवस्था, या इनमें से कोई नहीं। प्रश्न नंबर तेरह, तो सूर्य तेजस्वी है एक सामान्य कथन है, तो मूल अवस्था है ये इसकी। अगर यहाँ पर यह कहता कि सूर्य सबसे तेजस्वी है तो फिर उत्तम अवस्था हो जाती है ना, या फिर सूर्य जो है चंद्रमा से तेजस्वी है तो उत्तरावस्था हो जाती है, इस तरीके से। आगे देखो, जिस विशेषण का प्रयोग विशेष से पहले होता है उससे उसको हम क्या कहेंगे? चौदह, तो उसको कहा जाता है उद्देश्य विशेषण, ठीक है, याद रखना। प्रश्न नंबर पंद्रह देखिए, महाराणा प्रताप बहादुर थे, ये किस प्रकार का विशेषण है? विधेय विशेषण, सार्वनामिक विशेषण, सांकेतिक विशेषण, या इनमें से कोई नहीं। प्रश्न नंबर पंद्रह, तो इसका सही जवाब होगा विधेय विशेषण, याद रखना, महाराणा प्रताप बहादुर थे। सोलह देखिए, यदि विशेषण और विशेष्य का संयोजन हो जाए तो क्या बनेगा? रूढ़ युग्म, प्रविशेषण, समास या क्रिया विशेषण। प्रश्न नंबर सोलह, तो अगर विशेषण और विशेष्य का संयोजन हो जाए तो क्या बनेगा? समास बन जाता है साथियों, ध्यान रखना, है ना। जैसे इसके बहुत सारे एग्जाम्पल यहाँ पर हो सकते हैं, जैसे विशेषण और विशेष्य, है ना। जैसे अगर मैं यहाँ पे लिख दूँ चतुर्भुज, तो चतुर्भुज यानी चार भुजाएं हैं जिसकी, तो ये एक विशेष अर्थ देता है, एक समास का एग्जाम्पल हो जाता है ये। और ये विशेष अर्थ देगा किसके लिए? भगवान विष्णु के लिए, है ना। मैं लिख दूँ यहाँ पे दही बड़ा, तो विशेषण और विशेष आपस में जो है जुड़ जाएंगे। दही में पड़ा हुआ बड़ा, तो बड़े की विशेषता क्या है कि वो दही में पड़ा हुआ है, तो विशेषण विशेष का संयोजन हुआ और क्या बन गया? समास बन गया। प्रश्न नंबर सत्रह देखिए, इनमें से आपको गलत बताना है। सत्रह में देखो, गद का होगा गत विशेषण, बिल्कुल सही है, ठीक। ए का होगा ऐहिक, ये भी सही है। ईसा से बनेगा ईसवी, ये भी सही है। लेकिन हर्ष का हर्ष नहीं होता है, ये गलत है। या मैं इसमें जो हर्ष दिया हुआ है ये बिल्कुल गलत है, ऐसा कोई शब्द नहीं होता। तो सत्रह का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी। अठारह देखिए, जो सर्वनाम मूल शब्द के साथ प्रत्यय अथवा कोई विकार जुड़ने से विशेषण में बदल जाते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? प्रश्न नंबर अठारह। तो ऑप्शन है मौलिक विशेषण, अमूर्त सार्वनामिक विशेषण, यौगिक सार्वनामिक विशेषण या निजवाचक विशेषण। और सही जवाब है इसका साथियों ऑप्शन सी, अठारह का, यौगिक सर्वनामिक विशेषण। उन्नीस देखिए, मेवाड़ भूमि बलवेदी पर होते बलि शिशु रनिवासों के, गोरा बादल रण कौशल से उज्जवल पन्ने इतिहासों से। इसमें आपको विशेषण बताना है, ठीक है। प्रश्न नंबर उन्नीस, तो देखते हैं जरा, ऑप्शन है नौ पाँच आठ एक, प्रश्न नंबर उन्नीस का। देखो, मेवाड़ भूमि बलिवेदी पर होते बलि शिशु रनिवासों के, गोरा बादल रण कौशल से उज्जवल पन्ने इतिहासों के। इनमें आपको विशेषण बताना है, विशेषण, ठीक है। हम्म तो क्या इसमें कोई विशेषण आपको दिख रहा है? जरा देखिए, गोरा बादल रण कौशल से उज्जवल पन्ने इतिहासों के। तो मुझे तो यहाँ पर एक ही विशेषण दिख रहा है, वो है उज्जवल। बाकी तो मुझे कोई विशेषण यहाँ दिख नहीं रहा। मेवाड़ भूमि बलिवेदी शिशु रनिवासों के, गोरा बादल रण कौशल से उज्जवल पन्ने इतिहासों के। तो मैं तो फिलहाल इसका जो आंसर है वो एक ही लगाऊंगा, ऑप्शन डी। बाकी कोई मुझे विशेषण नहीं दिख रहा है। आपको दिख रहा हो तो आप मुझे कमेंट करके बताना। आगे देखो प्रश्न नंबर बीस, तुम रजनी के चांद बनोगे या दिन के मार्तंड प्रखर, एक बात है मुझे पूछनी, फूल बनोगे या पत्थर। इसमें आपको विशेष से बताने हैं। प्रश्न नंबर बीस तो काफ़ी बढ़िया है, ये आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी तभी आप इनको कर पाओगे, अदरवाइज़ आप नहीं कर पाओगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, इसमें विशेषण कितने हैं ये आपको बताना है। तो अगर हम इसमें विशेषण देखें तो इसको सॉल्व करने के बाद जो विशेषण इसमें निकल के आएंगे वो निकल के आएंगे नौ। ठीक है, आप लोग चाहो तो मुझे कमेंट कर देना, मैं इसकी प्रॉपर एक्सप्लेनेशन कर दूंगा कि इनमें से कौन से विशेषण हैं, कहाँ कहाँ विशेषण है। ठीक है, मैं बता दूंगा, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फिलहाल अब इसका आंसर देख लो, आंसर है इसका नौ।
इक्कीस देखो, कौन से वाक्य में परिमाणवाचक विशेषण प्रयुक्त हुआ है? उसने कुछ पानी पिया है, वह थोड़ा कमजोर है, कुछ आदमी कुछ लड्डू लाए, और बी और सी दोनों। ट्वेंटी वन। तो परिमाण ऐसी चीज़ें होती हैं जिनको गिना नहीं जा सकता, जो नापी तौली जाती हैं, ठीक है। अब कमज़ोर होना ये तो खैर एक गुण है, तो ये तो विशेषण हुआ नहीं परिमाणवाचक। दूसरा यहाँ पर हम देखें लड्डू, तो लड्डू भले तौले जाते हैं लेकिन उन्हें गिना जा सकता है, लेकिन पानी हमेशा तौला ही जाएगा, इसको गिना नहीं जा सकता, तो ऑप्शन इसका करेक्ट है। बाईस देखो, नटखट कन्हैया कपिला गाय का दूध पीता है तथा चपल बंदर विशाल वृक्षों पर पके फल खाता है। इनमें विशेषणों की संख्या आपको बतानी है, तो यहाँ पर आप इसको आसानी से कर लोगे। देखिए कन्हैया की विशेषता है नटखट, तो पहला हो गया नटखट। गाय की विशेषता क्या है? गाय है कपिला, ठीक है, ठीक, कपिला गाय का दूध पीता है। और यहाँ पर तीसरा जो आपको विशेषण मिलेगा, आ, तीसरा विशेषण कहीं हमें दिख रहा है क्या? नहीं, इसमें दो ही विशेषण है पहले वाक्य में, कन्हैया की विशेषता नटखट और गाय की विशेषता कपिला, ठीक है, हाँ। और दूध भी किसका है? तो दूध गाय का है, तो दूध भी यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखें, चपल बंदर, बंदर की विशेषता क्या है? चपल। वृक्षों की विशेषता क्या है? विशाल। और फलों की विशेषता क्या है? पके। तो देखो तीन तीन और तीन, यानी दोनों में तीन तीन जो है आपके विशेषण है यहाँ पे, लेकिन किसी भी ऑप्शन में ऐसा है नहीं। चार छः है, तीन चार है, एक तीन है, तो बाईस का जो सही जवाब हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन डी। तेईस देखो, इनमें से कौन सा गलत है ये आपको बताना है। आहत, आघात, इह का ऐहिक, क्लेश का क्लिष्ट, और डी ऑप्शन है सभी सही है। तो गलत कौन सा है ये आप इसमें आंसर आप बताइए। क्वेश्चन नंबर तेईस का, तो तेईस जो है इसमें गलत वो है ऑप्शन ए, ठीक है। चलिए, तो तेईस का यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन ए। आगे देखिए प्रश्न नंबर चौबीस, इनमें आपको सही जोड़े का चयन करना है। खार, खारज, उत्पीड़क का उत्पीड़न, उतप्ति का उत्ताप या हर्ष का हर्षट। सही जोड़ा आपको जो है इसमें चुनना है।
तो देखिए विशेष्य जो होता है वो होता है हर्ष और इसका विशेषण होता है हर्षट। तो 24 का जो यहाँ पर सही जोड़ा है वो है ऑप्शन डी। अभी जब हमने पिछले आ, मतलब जब जो हम पिछले सवाल देख रहे थे उसमें जब हमने देखा था तो वहाँ पर हर्षट को जो है विशेष बना दिया था और हर्ष को विशेषण बना दिया था, जो कि गलत था। सही जो है यहाँ पे हर्ष है विशेष्य और हर्षट है विशेषण, ठीक। तो ये होगा, बाकी ये सारे के सारे गलत हैं। आगे देखो 25, इनमें से कौन सा समुच्चय बोधक विशेषण नहीं है? इनमें से कौन सा समुच्चय बोधक विशेषण नहीं है? ऑप्शन ए दर्जन भर संतरे, दो जोड़े गिरगिट, बिहारी सतसई और कुछ मकड़े। 25 तो समुच्चय, देखिए समुच्चय का मतलब होता है जब बहुत सारी चीज़ें एक साथ हों, बहुत सारी चीज़ें हों, ठीक है। समुच्चय हो मतलब बहुत सारा समूह एक साथ हो, उनको हम समुच्चय से बोलते हैं। जैसे दो दर्जन भर संतरे तो बहुत सारे संतरे हो गए, नहीं हो गए, बारह संतरे हो गए कम से कम। दो जोड़े गिरगिट तो भैया कम से कम चार गिरगिट तो होंगे ही। और बिहारी सतसई का मतलब है सौ सौ दोहों का जो समूह होता है उसे सतसई कहा जाता है, तो ये भी सही होगा। लेकिन कुछ मकड़े तो कुछ मकड़े तो ये कोई सेंस नहीं बनता यहाँ पर, इसीलिए <clears throat> जो इसका करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, समुच्चय बोधक विशेषण नहीं है। कुछ मकड़ों को हम कह सकते हैं अनिश्चित संख्यावाचक, है ना। यहाँ पर इसको अनिश्चित संख्यावाचक कहा जा सकता है कि कुछ मकड़े का मतलब हो गया अनिश्चित संख्यावाचक है ये। आगे देखो प्रश्न नंबर 26, उच्चारण का विशेषण शब्द है उच्चारित, उच्चारणीय, औच्चारणीय या सभी। तो उच्चारण का विशेषण शब्द ये सभी हैं, उच्चारित कह लो, उच्चारणीय कह लो, औच्चारणीय कह लो, ये सभी हैं, कोई दिक्कत नहीं। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल करेक्ट है। 27 देखिए, <clears throat> काल शब्द एक विशेषण है, इसके दो विशेषण कालीन तथा कालिक हैं। उसी प्रकार ग्रहण शब्द का उचित विशेषण बताइए। ग्राहा, ग्रहीत और फिर है ग्रहणोचित या ऑप्शन डी सभी। तो ग्रहण का उचित विशेषण आपको बताना है, ग्रहण का उचित विशेषण होगा सभी, ऑप्शन डी। आगे देखो, नवकंज लोचन कंज मुख कर कंज पद कंजारुणम, इसमें विशेषण आपको बताने हैं। नवकंज लोचन, ठीक है, ये आपको बताना है। तो चलिए देखते हैं, लोचन की विशेषता क्या है कि नव और कंज है, तो दो विशेषण ये हो गए, ठीक है। मुख्य विशेषता क्या है कि ये कंज है, तो तीसरा ये हो गया, ठीक है। <clears throat> और कर यानी हाथों की विशेषता क्या है कि ये कंज है, और पदों की विशेषता क्या है कि कंजारुणम है।
ठीक, तो यहाँ पर अगर आप इन्हें गिन लो तो तीन और दो पाँच, पाँच विशेषण हो रहे हैं, लेकिन पाँच ऑप्शन में नहीं है, तो ऑप्शन डी इसका बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है, आगे देखो ट्वेंटी नाइन, विशेषण विशेष युग्मों में गलत की पहचान आपको करना है। ऑप्शन ए है अनुष्ठित और फिर है अनुष्ठानिक, आंतरिक का दे रखा है अंतर, अनुवाद का दे, दे रखा है अनुवाद, आधृत का दे रखा है आधार। गलत को पहचानना है। ठीक, तो अनुष्ठित का जो अनुष्ठानिक है ये गलत है। ठीक है, अनुष्ठानिक नहीं होगा, ये गलत दिया हुआ है। ठीक, तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन ए। और सीरीज का अंतिम सवाल देखते हैं, प्रश्न नंबर तीस, गलत विशेषण विशेष आपको पहचानना है। ओष्ठ का ओष्ठ्य, आदि का आद्य, अनुवाद का अनुदित, अनुवाद या अनुवादित, और चौथा इनमें से कोई नहीं, गलत आपको बताना है। तो साथियों देखिए, ओष्ठ का ओष्ठ ही होता है, सही है, आदि का आद्य होगा, और अनुवाद का अनुदित भी होता है, अनुवाद्य और अनुवादित तीनों होते हैं। यानी इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन डी। ध्यान रखना ये सभी सही है। ठीक है, इसी के साथ ये सीरीज हम हुई हमारी समाप्त। इसमें कुछ सवाल रह गए हैं जिनकी चर्चा करेंगे हम अगली क्लास में। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, जानकारी मिली होगी। तो ऐसा है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।